हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सबका फिर से Aronai Technical चैनल में। दोस्तों आज की वीडियो में आपको बताने वाला हूं, अगर आप कभी भी किस्त एप्लीकेशन से अगर आपने कभी भी लोन लिया होगा और लोन लेने के बाद आपने मतलब पंद्रह दिन, आपको पता ही है कि इस एप्लीकेशन में अगर आप लोन लेंगे तो पंद्रह पंद्रह दिन को ही आपको रिपेमेंट करना पड़ता है। और कभी भी अगर आपके पास पैसा नहीं हो, पंद्रह दिन बीत गया, महीना बीत गया, मतलब दो महीना, तीन महीना, सालों बीत गया, उसके बाद आपको बार बार कॉल आते हैं, परेशान करते हैं कि रिपेमेंट करो, गाली गलौज करते हैं, देते हैं, आप भी कौन कॉल अटेंड करते हैं, लेकिन आप परेशान हो गया, लेकिन आपके पास पैसा नहीं है रिपेमेंट करने के, लेकिन उन्होंने कंपनी वालों आपको समझेंगे नहीं, आपकी आ, आप आपसे किसी भी तरह से मतलब पेमेंट लेने के लिए कोशिश करेंगे, कुछ ना कुछ मतलब बहाना बना के या फिर गाली गलौज करके भी आपसे पैसा वसूल करने के बारे में सोचते रहेंगे। लेकिन आपके पास अगर इतना पैसा नहीं है तो नहीं दे सकते, इसके कारण आपको बार बार कॉल करते हैं और बार बार कॉल करने के कारण आपने उनकी फ़ोन को अगर कभी भी अटेंड नहीं किया होगा, रिसीव नहीं किया होगा, एक बार, दो बार, तीन बार, चार बार, मतलब महीना हो गया आप उनके कॉल को रिसीव नहीं करते, तो क्या करते हैं ये लोग, आपकी Femaly को टारगेट करते हैं। जैसे कि आपकी माँ, मदर, फादर, ब्रदर, सिस्टर जो भी है, आपकी Femaly को वो लोग टारगेट करते हैं, उसके बाद कॉल करते हैं। और अगर आप सोच रहे होंगे कि ये Femaly का नंबर कहाँ से उनको मिल गया कंपनी वालों को, उसमें तो मेरे नंबर से ही मैंने आ, किस्त एप्लीकेशन को मैंने डाउनलोड किए थे और मेरे ही नंबर से मैंने मेरे ही नंबर को दिए थे, Femaly का नंबर कहाँ से आ गया। और आपको पता होगा कि इस एप्लीकेशन से अगर आपने लोन लिया होगा तो आपको दो या तीन या चार नंबर आपसे मांगा गया है, एक मदर, फादर और एक अपना फ्रेंड्स, जो भी मतलब दो या तीन नंबर आपने दिए होंगे। अगर आप किसी भी नंबर आप दिए होंगे दिए होंगे लेकिन उन सभी को कॉल नहीं आया होगा, लेकिन दूसरी मतलब जो आपने नंबर नहीं दिया है उनको अभी अगर आप बार-बार उनका कॉल अटेंड नहीं करने के कारण, रिसीव नहीं करने के कारण उनको भी कॉल आया होगा। आपने जो नंबर दिया है उसमें कॉल नहीं आया, लेकिन दूसरी नंबर पे आया है, मतलब दूसरी मतलब अलग नंबर पे आया है। जैसे कि आपने आ, किस एप्लीकेशन लोन लेने के टाइम पे आपने तीन चार नंबर जो भी दिया होगा विटनेस के लिए, तो उस नंबर पे कॉल नहीं आएंगे, फिर भी दूसरे नंबर पे आया होगा। ये कैसे मुमकिन हो सकता है? मैं आज की वीडियो में आपको बताऊंगा कि अगर आपकी Femaly को मतलब जो भी हो, जिसको भी करो या ना करो, आपकी आपके अलावा किसी को भी करने की क्या हक है। अगर किसी को भी करके आपको बोल देते हैं कि आपकी मतलब जैसे कि आपने मेरे मादर को फ़ोन किया है तो आप उसने बोला कि आपका बेटा किस एप्लीकेशन से लोन लिया था, आपका बेटा Recovery नहीं किया है, अगर आपका बेटा Recovery नहीं किया है तो आप करना पड़ेगा, अगर आप नहीं करेंगे तो मैं पुलिस भेजवा दूंगा, पुलिस आपको उठा के लेके जाएगा या फिर आपका सिबिल स्कोर ख़राब हो जाएगा, आपका भी मतलब डॉक्यूमेंट्स काट दिया जाएगा। इस तरह से मतलब धमकी गाली गलौज करके मतलब धमकी देते हैं। उसके बाद वो आपका मतलब मेरी मतलब मदर जो भी है, आपकी जो भी मदर है, जिसको भी कॉल करेंगे तो उनको आके बोलेंगे कि भाई तुमने लोन लिया था और तुमने Recovery नहीं किया, पैसा नहीं दिया, तुमने ऐसा काम क्यों किया, मुझे कॉल किया कंपनी से, पुलिस आएगा, ये अब क्या होगा, तुम ऐसा क्यों काम किया, मतलब मतलब बहुत गाली गलौज करेंगे। फिर हमको भी उल्टा सीधा मतलब इस तरह से मतलब बहुत परेशान झेलना पड़ता है कि इस एप्लीकेशन से अगर आप लोन लिया होगा तो आपको पता होगा। लेकिन आज की वीडियो में आपको सोल्यूशन मैं बताऊंगा कि आज के बाद अगर इस वीडियो को अगर अभी से लेकर शुरू से लेकर आप इन तक देखोगे ना तो आपकी Femaly को कभी भी कॉल नहीं कर पाएगा आपके अलावा। हाँ, कॉल आएगा आपके पास आएगा, मैसेज आएगा आपके पास और कॉल भी आएंगे। इस तरह से मैसेज आएगा कि पंद्रह दिन के बाद अगर आप पूरा पेमेंट नहीं करेंगे तो भी वन थाउजेंड सिक्स हंड्रेड समथिंग इस तरह से इस तरह मैसेज कुछ भी आएगा और कॉल भी आएगा। कॉल आएगा लेकिन कॉल आने पर भी आप रिसीव नहीं करते हो, कोई बात नहीं, लेकिन रिसीव नहीं करेंगे तो आपकी Femaly को टारगेट करते हैं, आपके mother father sister brother friends जो भी हो उनको टारगेट करते हैं। बुरा काम किया क्या और साथ में मेरे को भी फंसा दिया, इस तरह से मतलब Femaly लोग सोचते हैं। तो हम अभी क्या करेंगे, इस वीडियो को आप देखना, मैं इस वीडियो में आपको बताऊंगा कि किस तरीके से आप ये ट्रिक को अपना के अपने Femaly को मतलब मतलब ऐसा पता भी नहीं चलेगा कि आपने लोन लिया था। हाँ, मजबूरी में आपने लोन लिया है, आपको कुछ ज़रूरत था इसलिए लोन लिया है, और देने के टाइम पे अगर आपके पास नहीं है तो बार-बार फ़ोन करके गाली गलौज देके आपकी Femaly को टारगेट करके Femaly को कॉल करके इस तरह से परेशान करते हैं, तो ये बात अच्छी नहीं होती। और आपको पता होगा कि पंद्रह पंद्रह दिन में आपको मतलब उनको पेमेंट करना है। मुझे पता है कि पेमेंट करने के लिए पंद्रह दिन, पंद्रह पंद्रह दिन को ही आप पेमेंट करना पड़े तो मतलब ये तो मुमकिन नहीं हो सकता। लेकिन आपने लोन दिया है क्यों है, अगर ऐसा है तो मुझे तो लोन की ज़रूरत है, मतलब अर्जेंट में पैसा मैंने ले लिया और देने के बारी आते हैं तो मैं भी नहीं सकता, तो उसको वो कंपनी वाला नहीं समझते। तो इस वीडियो को आप देखना, मैं आपको बताऊंगा कि आज के बाद आपको आपकी Femaly को अगर कॉल करके परेशान करते हैं तो आज के बाद कॉल नहीं कर पाएगा। कैसे नहीं कर पाएगा मैं आपको वीडियो में बताऊंगा। सबसे पहले आपको क्या करना है दोस्तों, सबसे पहले आपने किस एप्लीकेशन से लोन लिया होगा तो आपने परमिशन दिया था, राइट। वो परमिशन देने के बाद आप कुछ नहीं कर सकते Khisst एप्लीकेशन में। हाँ, लेकिन मैं बताया था कि Femaly को कभी कॉल नहीं आएगा, ये बात मैं आपको बता के ही जाऊंगा। श्योर कि आज के डेट और तारीख आप लिख लेना, आज के बाद आपको Femaly को कभी कॉल नहीं आएगा, ठीक है। वो कैसे मैं बताता हूँ। सबसे पहले सबसे पहले आपको Khisst एप्लीकेशन में नहीं जाना, किसी दूसरा वीडियो को देख के आपको कुछ भी नहीं करना, वो टाइम वेस्ट हो जाएगा। लेकिन मैं आपको बताता हूँ कि आपने जो भी जीमेल आईडी दिए थे, ठीक है, वो जीमेल आईडी को आप किस एप्लीकेशन से डिलीट नहीं कर सकता, हटा नहीं सकता। लेकिन मैं आपको एक तरीका बताता हूँ, अगर वो तरीका अपनाएंगे तो ही होगा। तो सबसे पहले मैं सबसे पहले मैं जीमेल पे आपको जाके दिखाता हूँ। मैं जीमेल ओपन किया है यहाँ पर, ठीक है, यहाँ पर जीमेल ओपन कर दिया और मैंने इस, इस तरह की बहुत सारा जीमेल यहाँ पर आ गया है दोस्तों, ठीक है। उसके बाद आपको पता होगा कि इस एप्लीकेशन लोन लेने के टाइम पे आपने किस एप्लीकेशन में कौन सी जीमेल आईडी आपने ऐड किया था, ठीक है। कुछ नहीं करना आपको, मैं जो भी बताऊंगा उसको आपको फॉलो करना है। कौन सी जीमेल आईडी आपको आ, आपने किस एप्लीकेशन को एप्लीकेशन में दिए थे, जो भी परमिशन दिया था वो छोड़ो, मेन है जीमेल, आपकी जीमेल, जीमेल कौन सी दिए थे उस जीमेल को आपको रिमूव करना है। आप रिमूव कैसे करेंगे, आपकी इस एप्लीकेशन तो कर ही नहीं सकते। और बहुत ऐसे लोग हैं जो जीमेल आईडी कैसे रिमूव करेंगे, ठीक है, वो टेक्निकल के ऊपर है, जो आपने मतलब आपने कभी रिमूव ही नहीं किया होगा। तो उसी जीमेल के कारण आपको कॉल आता है, क्योंकि जीमेल आपकी मोबाइल में जो भी जीमेल है, जो भी किस एप्लीकेशन को आपने परमिशन दिया था, उस जीमेल अगर आपके पास अभी भी फ़ोन में है, मोबाइल में है, तो आपकी मोबाइल में जितना भी कॉन्टैक्ट है, जितना भी कॉन्टेक्स्ट है, जो भी मतलब कॉन्टेक्स्ट में आप तो मतलब कॉन्टेक्ट का नाम जो है वो नाम को आपने टाइप करके रखा होगा, my mom, my mother, sweet mom, brother, sister, uncle, aunty, okay, इस तरह से आपने सेव करके रखा होगा। तो उस जो भी मतलब उन लोग सर्च करते हैं, आपके जितना भी कॉन्टैक्ट है उनके पास पूरा रिकॉर्ड है, ठीक है दोस्तों, उनके पास पूरा आपकी मोबाइल का कॉन्टैक्ट, दूसरी फ़ोटोज़ वगैरह जो भी है उनको पता नहीं, लेकिन कॉन्टैक्ट जो है वो उनके ऊपर पूरा शो कर रहा है, क्योंकि वो ईमेल आपकी मोबाइल पे है। जो भी आपकी मोबाइल में किस एप्लीकेशन को जो भी आपने ईमेल मतलब ईमेल के थ्रू आपने किस एप्लीकेशन को इंस्टॉल किया था, उस ईमेल आईडी अगर आपकी फ़ोन में है, अगर आप रिकवर नहीं कर, कर पा रहा है किस्त एप्ली किस्त वालों को पेमेंट, तो वो ईमेल आईडी अगर आपकी फ़ोन में है तो बहुत सुविधाएं हैं उनके पास, कंपनी वाले के पास। अगर आप रीपेमेंट नहीं कर पाए तो क्या होगा, आप फ़ोन रिसीव नहीं किया तो क्या होगा, लेकिन आपकी कॉन्टैक्ट्स मेरे पास है, मैं आपकी जो भी गार्जियंस हैं उनको मैं कॉल करके, उनको टारगेट करके मैं उनको परेशान करूंगा और उनसे मैं पेमेंट निकालूंगा। तो इस तरह से सोच के उस उन्होंने परेशान करते हैं Femaly को फ़ोन करके, इस तरह से गाली गलौज करके या फिर धमकी कर देते हैं। तो क्या करना है आपको, जो भी किस एप्लीकेशन में आपने जो भी जीमेल आईडी दिए थे उनको रिमूव कर देना है। किस एप्लीकेशन को अनइंस्टॉल करो कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा, लेकिन ईमेल आईडी तो है, उनके पास सब रिकॉर्ड है। सबसे पहले आपको क्या काम करना है दोस्तों, रियल बात है ये, आप ध्यान से उसको मतलब ये श्योर है हंड्रेड वन परसेंट ये काम करेगा। आप उस जीमेल आईडी को अपने फ़ोन से रिमूव कर देना। और एक बात ध्यान देना, रिमूव करने से पहले उस जीमेल आईडी का Recovery जीमेल क्या था, मोबाइल नंबर कौन सा था, पासवर्ड क्या था, उसको एक डायरी में नोट करके रखिए। क्योंकि रिमूव करने के बाद अगर आप कभी भी Recovery करना चाहेंगे उस ईमेल आईडी को तो आपके पास प्रूफ नहीं है, तो आप मतलब बहुत परेशान हो सकता है। क्योंकि ईमेल आईडी जो है वो आपका बहुत सारा मतलब कॉन्टैक्ट्स वगैरह, फ़ोटोज़, गूगल ड्राइव वगैरह, बहुत सारा मतलब आपका यूट्यूब का चैनल भी हो सकता है या फिर आपका ब्लॉग भी हो सकता है, कुछ भी मतलब अर्जेंट ईमेल भी हो सकता है, एडसेंस, गूगल एडसेंस भी हो सकता है, कुछ भी हो सकता है। इसलिए उसको नोट करके रखिए पहले, उसके बाद आपको रिमूव कर देना है अपनी फ़ोन से, ठीक है। जब ज़रूरत है तो इंस्टॉल कर लेना, लेकिन दूसरी फ़ोन पे कर लेना, कोई बात नहीं है दूसरी फ़ोन पे, लेकिन आपकी कॉन्टैक्ट सिम आपकी इस ईमेल जिस जिस फ़ोन से आपने रिमूव किया है उसमें आपका सिम तो रहेगा, हाँ, लेकिन आपको कॉल आएगा, मैसेज भी आएगा, आपको ही आएगा, Femaly को नहीं आएगा, ठीक है। ये Femaly के लिए मैं वीडियो बना रहा हूँ, Femaly को कभी कॉल नहीं आएगा। तो आपको रिमूव कैसे करना है दोस्तों, देखिए मैं जीमेल यहाँ पर ओपन कर दिया हूँ। ओपन करने के बाद आपको क्या करना है, आप देखिए जीमेल ओपन कर दिया। इसके बाद manage account on this device, आपको यहाँ पर क्लिक कर देना है। यहाँ पर क्लिक करेंगे तो इस तरह से आपको ऑप्शंस मिल जाएगा। तो आपको गूगल्स पे आपको क्लिक कर देना है। गूगल्स पे क्लिक करने के बाद आपको यहाँ से सिलेक्ट करना है आप कौन सी जीमेल को दिया था, किस एप्लीकेशन में, किस कंपनी को। तो जैसे कि हम, जैसे कि मैं यहाँ पर ये जीमेल को मैंने किस एप्लीकेशन में दिया था, तो उसको इसमें क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद यहाँ पर आप देख सकते हैं नीचे रिमूव का ऑप्शन, तो ठीक है, इस रिमूव में आपको क्लिक करना है और रिमूव पे और रेड बटन का रिमूव है इसमें आपको एक बार फिर क्लिक कर देना है। जैसे क्लिक करेंगे ये आपकी जीमेल आपकी मोबाइल से रिमूव हो चुका है, ठीक है, हो है और ये हो चुका है। That means आपकी कॉन्टैक्ट के पास अब नहीं रहा, बिल्कुल भी नहीं रहा। आपकी मोबाइल में भी कॉन्टैक्ट है, mother, father, sister, uncle, aunty, जो भी है, ब्रदर, वो नहीं रहा। आप एक भी कॉन्टैक्ट उनके पास नहीं है, क्योंकि वो नोट करके नहीं रखते हैं। आपकी ईमेल जब तक है तब तक वो सर्च करके कॉन्टैक्ट्स को मतलब इंक्वायरी कर सकते हैं, देख सकते हैं, लेकिन वो कंपनी वाले नोट नहीं करके रख सकते। अगर आपने रिमूव कर दिया है तो आपकी Femaly को कॉल कभी नहीं आएगा। हाँ, लेकिन नंबर है, लेकिन आपको ही आएगा फ़ोन उनके किसके तरफ से, आप रिसीव करो या ना करो, आप बात करो या ना करो वो आपकी मर्जी है, लेकिन कॉल आपको आएगा, लेकिन आपको कॉल नहीं आएगा जब तक आप सिम को नहीं बदलेंगे तब तक आपका पास कॉल आते ही रहेगा, लेकिन Femaly को नहीं आएगा। बस मैं इस वीडियो को आपको ये बताना चाहता था कि Femaly को अगर फ़ोन करके बार बार परेशान करती है तो आपको क्या करना है। बस आपको एक ही काम करना है, ईमेल आईडी को रिमूव कर देना। इतना लंबा मैं वीडियो क्यों बना रहा हूँ, क्योंकि आपको मैं बताना चाहता था कि डायरेक्टली मैं बता देता तो आपको समझ में नहीं आता, लेकिन आपने लोन लिया होगा, हो सकता है आपने रीपेमेंट भी कर दिया होगा। अगर कभी नहीं कर सकते हैं तो एक साल हो गया, दो साल हो गया, तो आपको बहुत परेशान करते हैं, आपकी Femaly को परेशान करते हैं, आपकी Femaly को परेशान करते हैं तो आपको भी बहुत परेशान हो जाते हैं, टेंशन हो जाता है। इसीलिए इसलिए मैं आपको बताया कि रिमूव कैसे करना है और रिमूव क्यों करना है। ठीक है दोस्तों, तो I hope आपको ये वीडियो समझ में आ गया होगा। आज के बाद अगर आपने ये काम कर दिया, आप पेमेंट नहीं दे सकते हैं तो आपको ईमेल आईडी रिमूव कर दो, टेंशन खत्म। अगर आप चाहे तो आप पेमेंट करो या नहीं चाहे तो पेमेंट मत करो, ये आपके ऊपर में मैं छोड़ दिया हूँ। ओके दोस्तों, तो यही था आज की वीडियो। वीडियो का अच्छी लगे तो लाइक कर देना, और अगर ये वीडियो में मैं अच्छा लाइक और कमेंट्स और अगर मतलब अच्छा व्यूज़ अगर इस वीडियो में मिल जाएंगे तो मैं पार्ट पार्ट इसी किस्त एप्लीकेशन के बारे में मैं आप वीडियो लाता रहूँगा। ओके दोस्तों, तो मिलते हैं अगली वीडियो में इस तरह की जानकारी की वीडियो के साथ। तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।